नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। कैसे हो आप सभी? मैं रविंद्र आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, इंडियन आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प यानी जो गोला बारूद फैक्ट्री होती है भाई, उसके अंदर बम्पर वैकेंसी जो है निकाल दी गई है। यहाँ पे जो वैकेंसीज है दोस्तों सभी के लिए है। अगर आपने 10th कर रखी है तो भी आप एलिजिबल हो, 12th कर रखी है तो भी, ग्रेजुएशन या डिप्लोमा आपके पास है तो भी आप एलिजिबल हो। भाई वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखते रहिएगा। कंप्लीट डिटेल इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है वो 723 है भाई। सो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले भाई अगर आपने अभी तक Indian Rojgar ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है तो अभी इंस्टॉल करो, क्योंकि यहाँ पर आपको AOC की टेस्ट सीरीज PDF वगैरह जो है मिलेंगे भाई। तो गूगल प्ले स्टोर पर जाओ, सर्च करो Indian Rojgar और ऐप को इंस्टॉल करो, या इसी वीडियो के डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में भी आपको जो है ऐप को डाउनलोड करने का लिंक मिल जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है मैंने डाउनलोड कर लिया है भाई। इसका PDF अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो तो मैंने Telegram पर जो है इसका PDF भी शेयर कर दिया है। Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। सो यहाँ पे अगर हम बात करें भाई वैकेंसीज की, तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज जैसे कि मैंने आपको बताया है 723 वैकेंसीज हैं, जिसके अंदर अगर हम देखें तो भाई मटेरियल असिस्टेंट की जो है 19 पोस्ट हैं, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की 27 पोस्ट हैं, सिविल मोटर ड्राइवर की भाई 4 पोस्ट हैं, टेलीफोन ऑपरेटर की यहाँ पे 14 पोस्ट हैं, फायरमैन की सबसे ज़्यादा 247 वैकेंसीज है भाई, कारपेंटर की जो है 7 वैकेंसीज हैं। उसके बाद देखो भाई यहाँ पे पेंटर या डेकोरेटर की 5 वैकेंसीज हैं, MTS की टोटल 11 वैकेंसीज हैं और ट्रेड्समैन मेट की जो है 389 जो है नंबर ऑफ वैकेंसीज रखी गई हैं। दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें भाई क्वालिफिकेशन की, देखो यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन है सब पोस्ट की अलग अलग रखी गई है, लेकिन अगर आप फायरमैन या ट्रेड्समैन के लिए अप्लाई करोगे तो आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो सिर्फ और सिर्फ 10th पास रखी गई है। देखो यहाँ पे जैसे मटेरियल असिस्टेंट की जो वैकेंसीज हैं, एज इसमें 18 से 27 साल है और ग्रेजुएशन चाहिए या डिप्लोमा आपके पास हो भाई किसी भी इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में। यहाँ पे अगर हम बात करें भाई जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की, तो सिर्फ और सिर्फ 12th पास चाहिए और आपके पास टाइपिंग होनी चाहिए भाई 35 वर्ड पर मिनट की। सिविल मोटर ड्राइवर के अंदर मैट्रिकुलेशन प्लस जो है हैवी व्हीकल लाइसेंस चाहिए। टेलीफोन ऑपरेटर के अंदर भी यहाँ पे सिर्फ 10+2 चाहिए और मतलब आपको और भी कोई सर्टिफिकेट वगैरह जो है नहीं मांगा गया है। अगर हम बात करें भाई फायरमैन की, सबसे ज़्यादा वैकेंसीज फायरमैन की हैं, 18 से 25 साल जो है अनरिजर्व कैंडिडेट की एज रखी गई है। अगर हम बात करें OBC की तो 18 से 28 साल हो जाएगी। SC ST की बात करें तो 18 से जो है 30 साल हो जाएगी भाई SC और ST की। OBC की अगर हम बात करें तो OBC की जो है 18 से 28 है। सिर्फ मैट्रिकुलेशन मांगा गया है, यानी अगर आपने सिंपल 10th कर रखी है और आपकी एज वैलिड है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें दोस्तों MTS की, तो MTS में भी सिर्फ 10th पास मांगी गई है। यहाँ पे अगर हम बात करें अभी ट्रेड्समैन की, सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ फॉर्म्स ट्रेड्समैन और फायरमैन के अंदर ही आने वाले हैं, तो सेम एज क्राइटेरिया है, 18 से 25 साल अनरिजर्व के लिए, 18 से 28 साल OBC candidate के लिए और 18 से जो है 30 साल SC और ST candidate की एज रखी गई है। सिर्फ 10th पास आपको मांगा गया है दोस्तों, कोई आपके पास जो है ट्रेड सर्टिफिकेट या ITI की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ 10th पास और एज है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो।
यहाँ पे अगर हम बात करें रिलैक्सेशन की, तो मैंने आपको बता दिया कि आपको ओबीसी वालों को 3 साल का है, SC ST को 5 साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करें भी फॉर्म की कि किस प्रकार से फॉर्म अप्लाई करना है, तो ऑनलाइन फॉर्म आपको फिल करना है दोस्तों इंडियन आर्मी ऑर्डिनेंस कोर की वेबसाइट से। यहाँ पे दोस्तों कोई भी आपका जो है ऑफलाइन फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, सिर्फ ऑनलाइन ही आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और सबसे अच्छी बात भाई, यहाँ पे किसी भी प्रकार की किसी भी कैंडिडेट के लिए कोई भी फीस नहीं रखी गई है, यानी फ्री ऑफ कॉस्ट आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों इसके जो फॉर्म है भाई वो 2 दिसंबर से स्टार्ट हो गए हैं और यहाँ पे जो है लास्ट 21 डेज तक आप इसके लिए अप्लाई कर पाओगे। 2 दिसंबर से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और 23 दिसंबर के लगभग इसकी लास्ट डेट रखी गई है, लेकिन जितना जल्दी हो उसके भाई आप अप्लाई कर देना, लास्ट डेट का इंतजार मत करना। एग्जाम सेंटर की अगर हम बात करें दोस्तों, तो exam centre first come first serve के बेसिस पर जो है आपको दिए जाएंगे, यानी जितना जल्दी आप फॉर्म डालोगे और जो पहले ही प्रेफरेंस आपने डाली है, चांसेस रहेंगे कि वही आपको जो है सेंटर मिल जाए। दोस्तों अगर हम बात करें भाई यहाँ पे कि कैसे आपका सिलेक्शन होगा, तो सिलेक्शन जो है टोटली मेरिट के बेस पर रहेगा, लेकिन ट्रेड्समैन और यहाँ पे फायरमैन के लिए दोस्तों आपका भाई जो है फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट और फिजिकल एंडोरेंस टेस्ट भी रहने वाला है। यहाँ पे अगर हम फायरमैन की बात करें भाई, तो फिजिकल मेजरमेंट में मिनिमम हाइट 165 सेंटीमीटर रहनी चाहिए। इसके अलावा चेस्ट जो है 81.5 सेंटीमीटर रहनी चाहिए भाई, मिनिमम वेट 50 kg होना चाहिए। फिजिकल की अगर हम बात करें तो 1.6 किलोमीटर रन है। यहाँ पे अगर आप फीमेल कैंडिडेट या एक्स सर्विसमैन हो तो 6 मिनट का टाइम जो है दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों दूसरा पॉइंट है भाई, आपको 63.5 kg का वेट जो है 183 मीटर्स तक 96 सेकंड के अंदर जो है कैरी करना है। 2.7 मीटर एक वाइड डिच को आपको जो है यहाँ पे क्वालिफाई करना है, लॉन्ग जंप है, और 3 मीटर की यहाँ पे वर्टिकल रोप यानी हाई जंप जो है रहने वाली है। इसके अलावा अगर हम बात करें भाई ट्रेड्समैन की, तो ट्रेड्समैन में दोस्तों यहाँ पे हाइट का तो क्राइटेरिया नहीं है, लेकिन फिजिकल एंडोरेंस टेस्ट है आपका 1.6 किलोमीटर 6 मिनट में और 50 kg wait आपको कैरी करना है भाई 200 मीटर तक 100 सेकंड के अंदर। यहाँ पे अगर आप फीमेल कैंडिडेट हो भाई तो 1.6 किलोमीटर रन 8 मिनट 26 सेकंड में हो जाएगी और जो 50 kg का वेट है 200 मीटर तक वो आपको 3 मिनट 45 सेकंड में जो है लेके जाना है बिना एक बार भी गिराए हुए। उसके बाद जो आपका सिलेक्शन है दोस्तों वो टोटल मेरिट बेस पर होगा भाई। सबसे पहले फिजिकल होगा, अगर आप फिजिकल को क्वालिफाई करते हो तो ही आपके एडमिट कार्ड आएंगे भाई रिटन एग्जाम के। और यहाँ पे अगर हम बात करें भाई general intelligence, numerical aptitude, general English और जनरल अवेयरनेस, यही सब्जेक्ट रहने वाले हैं भाई आपके ट्रेड्समैन और फायरमैन के एग्जाम के अंदर, जिसमें आपको मैक्सिमम स्कोर करना है और आपकी नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे रहेगी 0.25 मार्क्स की। सिलेबस भी दे रखा है दोस्तों, ये Telegram पर मैं शेयर कर दूंगा अभी ऑफिशियल सिलेबस और एग्जाम पैटर्न आप एक बार अपने आप से भी पढ़ सकते हो। बस दोस्तों यही है भाई। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फाइनल ज्वाइनिंग करा दी जाएगी। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है भाई, अगर आप एलिजिबल हो तो जरूर अप्लाई करना दोस्तों। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है भाई, आपके घर के नज़दीक ही आपको जो है वैकेंसी मिल जाएंगी, क्योंकि आर्मी ऑर्डिनेंस कोर के डिपोट जो है बहुत सारे हैं, ठीक है। और सैलरी भी यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छी जो है देखने को मिलेगी, जैसे मटेरियल असिस्टेंट की है और भी यहाँ पे अगर हम बात करें ट्रेड्समैन और फायरमैन की, अच्छी खासी जॉब आपको जो है देखने को मिलेगी। दोस्तों वीडियो को भाई शेयर कर दो और अगर आप आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स की तैयारी कर रहे हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लो, क्योंकि यहाँ पे भाई आपको जो है बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो है इसके रिगार्डिंग देखने को मिलेंगी। और भाई Indian Rojgar App को जरूर से इंस्टॉल कर लो, क्योंकि यहाँ पे भाई कंप्लीट प्रिपरेशन आपको करवाई जाएगी आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प की, जहाँ पर टेस्ट सीरीज वगैरह, पीडीएफ वगैरह सब कुछ आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा आने वाले 2 से 4 दिन के अंदर। तो भाई वीडियो को जितना हो सके शेयर कर दो। Thank you so much. जय हिंद।